आप सब ठीक होंगे आज बड़ा इंटरस्टिंग टॉपिक जो है हम डिसकर्स करने लगें और इसमें हम आपके घरों के उन सेल्स की बात करेंगे जो कि आप घडियों में लगाते हैं और टॉइज वहरा में यूज करते हैं आपके लिए और इसकी केमिस्ट्री में आज आप पर सामने जो है वह एक्सप्लेइन करूंगा इसमें आप यह आपको डागराम नदर आ रही होगी इसमें तोशीबा तोशीबा काफी मशूर है पाकिस्तान तोशीबा सेल राइट तोशीबा सेल एक गल्वैनिक सेल है और इसकी खासियत यह है कि यह जो है विजली बनाता है और यह कितनी विजली बनाता है यह 1.5 वोल्ट करंट जिनरेट कर सकता है यह आपको बोर्ड में एमसी के जो भी आ सकता है और इसमें जो है आप देख सकते हैं एक पुरा मेकानेजम है इसमें जिंक जो है वो एदा अनोड वर कर रहा है और मिगनीज डायोकसाइड एदा कैथोड वर कर रहा है यह पेस्ट की फ्रम में होता है मिगनी डायोकसाइड और úcar गडायोकसाइड जिंक जो है वह ए ऐधा इलेक्टरोदू लाइट के पाम कर रहा है और जो एक ऐनोड है वो एक अनोड है जिंक कंटेनल की तरह है कांटेनर होता है और इसे बार बी एक स्टीनर नेरा आप देखते भी आहां आप उतार भी लेते होंगे और इसके लावा इसमें पेस्ट कुल सेंटर में एक कार्बन की एक करॉड मोट विए जो के अक्रफ रोड करने के लिए So what I am talking around here is that के जो अनोड है इस पर ऑक्षिदेशन हम में आपको करवा के दिखातो और कैथोड पर रेडक्शन होगी कैसे होगी होता ही है के जो जिंक है Zinc Zinc बेसिकली एलेक्रोन लूजर है Zinc जो है वो एलेक्रोन लूजर है and you know that के जिंक जो है वो दो एलेक्रोन तक लूजर सकता है So that's the that's happening at anode and that is called oxidation right और if you just say that if you add hydroxy ions to it जो के potassium as electrolyte में मजूद है potassium hydroxide की शेकल में caustic potassium की शेकल में तो ये दोनों hydroxide से अटेश हो जाएंगे फिर definitely ये चार्ज कैंसल हो जाएगा और what you will see around here zinc hydroxide plus two electrons liberated क्योंके negative ions दोनों तरफ एड़ करेंगे ना तो यहाँ पर ये attach हो जाएंगे zinc hydroxide जैसे जैसे बनता जाएगा वैसे वैसे cell की काम करने की सलायत कम होती जाएगी ये तो हो रहा है anode पे और cathode पे क्या हो रहा है cathode पे जो है आपको यहाँ नदर आ रहा है के मगनीज और प्लस फूर स्टेट रहता है जब इस मेल अट्रोन अट हो जाएंगे तो यह बन जाएगा something like a मगनीज ट्रियोकसाइड क्या बन जाएंगा मगनीज ट्रियोकसाइड यहाँ इसको अशुडिशन स्टेट जो है बलस तो हो जाएगा क्याक स्ट्रियोकस 2लाव एक और नदर काल दो जाएगा तो यह बनकल जाएगा ठायस तर 2ड़ेगा थो जाएगा और धो हैगा पुलस री डो टो कल दो जाएगा तो जाएगा the case. यानि मगनीज जो है वो अंडर को reduction. और ये कहा पर हो रहा है? ठीक है? ये और रेक्शन कहा पर हो रहा है? ये कैथोड पर हो रहा है. राइड, I'm just do it again for you. कैथोड और कैथोड पर क्या हो रही है? reduction. Reduction कैसे हो रही है? क्यूंकि मंगनीज dioxide जो है, that's been converted into Mn2, sorry, let me do it again. Mn2O3 और how many electrons are being added over here? Yes, two electrons जो के drop होए थे cathode से, sorry, anode से. और ये प्लस 4 से कौन से उक्षिशिट में जा रहा है? प्लस 3. यानि, दो electron है, एक जाएगा प्लस 4 से प्लस 3 है, तो गना टेक 2 mol, तो ये दो mol ही बनेंगे, right? कि दो electron utilize होंगे, और इसमें में आपको एक और बात add करता चलू, के यहां पर आपको मजीद oxygen जो मिलेगा, वो water की form में मिलेगा, ठीक है? तो यहां पर total 3 oxygen है, अब हमें, sorry, यहां पर हैं, how many oxygens? 4 oxygen, right? and 4 and 1, 5 and with how many? 3, 6. so एक oxygen यहां कम है, तो गना टेक 2 here, place 2 here, right? how many oxygens? 2, 2, 4, 4 and 2, 6 and 2, 3s are 6, so oxygens are balanced, right? but hydrogens are there, no, right? तो hydrogens को जो है आपने लिखना है in the form of hydroxy ions, right? hydroxy ions, hydroxy कितने है ions यहां पर? hydroxy जो है, there are 2 ions of hydroxy. so total oxygen कितने हो गए यहां पर? 2, 3s are 6, 6 to 8, right? 2, 2s are 4, 4 and 2, 4 and 2, how many? how many oxygens? 4 and 2, 6, right? so oxygens are imbalanced, right? तो इसको आप balance कर लीचेगा अब इसमें जो है आपने reactants को जो है वो cut off कर दे रहा है, ठीक है? and you know the how to balance this oxygen, I just told you that in a basic medium, आपने दूसरी example की थी वो basic medium को follow करना है आपने ठीक है? और क्या हो जाएगा मारे पास यहां पर हमारे पास zinc है, right? we got some water molecules, zinc zinc we got some hydroxy, two hydroxys right? and we got some two manganese oxide molecules and we got some two water molecules and we got some zinc hydroxide and we got some manganese oxide, Mn2O3, two moles of it and we got some hydroxy ions alkaline इसली कहते है क्योंकि आपको पता यह basic medium है यहाँ पर यह लेक्रोलाइट भी बास है, that's why we call it as a electrolyte electro galvanic cell but of alkaline in nature, right? so that's the story of this topic that alkaline जो है, यह कैसे है battery क्योंकि it's been producing 1.5 volts and that's the reaction at anode and that's the reaction at cathode but that is the overall reaction जो मने आखर में लिखे है, यह आपको memorize करना है okay so it's very important, thank you so much that's it झाल